बिती हुई रात की सुनाती है कहानी ये सुभा सुहानी हो कलियों का बच्चपन फूलों की जवानी ये सुभा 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 सुभानी हो सबसे प्यार से दिल से भरपूर जीवन जीने के बाद जब परमात्मा चाहेगा कि हम इस दुनिया से जाएं तो प्रेम से स्विकार भाव से हम यहां से इस धर्ती से इस धर्ती से उठकर इस आस्मान में तैरेंगे तैर करके प्यार से मैं इसी आस्मान में पहुंचूँगा इसी आस्मान में कुछ मुझे पुराने साथी मिलेंगे कुछ लोग मुझे मिलेंगे जो मेरे रिष्टेदार होंगे कुछ लोग मुझे वहां भी मिलेंगे जो कहेंगे हम आपका वीडियो देखते थे लेकिन सब की आखों में दिल में मेरे लिए प्रेम होगा क्योंकि मैंने प्रेम कमाया है किसी का दिल जान बुश कर कभी नहीं दुखाया अगर दुखाया होगा तो कोई एक भी मिलेगा तो मैं वहां भी उससे माफी माँग लूँगा छमा माँग लूँगा मेरे कई पुर्खे मेरे रिष्टेदार सब मुझे मिलेंगे लेकिन कई सालों के बाद मैं भी जीना चाहता हूं बरपूर जीवन जीना चाहता हूं सबसे निभाना चाहता हूँ और निभाने के बाद, जीने के बाद मैं इस आस्मान की सेर भी करना चाहता हूँ क्योंकि यह आस्मान बहुत खुबसूरत है इस आस्मान के पीछे भी एक और दुनिया है जहां बहुत सारे दुनिया के इस दुनिया से दूर और भी अच्छे लोग और भी अच्छे आत्माएं परमात्मा के साथ निवास करती हैं उस दुनिया के सेर करना भी जरूरी है इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ जीवन हमेशा है जीवन कभी समाप्त नहीं होता आत्माएं कभी समाप्त नहीं होती कभी इस धर्ती पर तो कभी उस आस्मान पर कभी ब्रह्मांड में कभी तारों के लोक में आत्माएं अपना व्यवार करती रहती है और उनकी यात्रा जारी रहती है